Rajasthan AntiGangsterTaskForce police मुख्यालय की टीम ने शुक्रवार को बड़ी कार्रवाई करते हुए आतंकवादी गतिविधियों में लिप्त रहे पच्चीस हजार रुपए के इनामी आतंकी इकतीस वर्षीय मोहम्मद मिराजुद्दीन सन ऑफ मोहम्मद निजामुद्दीन निवासी वार्ड नंबर 18 बजरिया रेलवे स्टेशन थाना गंगापुर सिटी से गिरफ्तार किया गया है। जयपुर एटीएस की टीम को 10 साल से इसकी तलाश थी। अतिरिक्त महानिदेशक police AntiGangsterTaskForce police अपराध दिनेश एमएन ने बताया कि साल 2014 से स्लीपर सेल्स द्वारा भारत के विभिन्न स्थानों पर आतंकवादी घटनाओं को अंजाम देने की योजना थी। इस मामले में प्रदेश के सीकर, जोधपुर एवं जयपुर जिले से कुल तेरह आतंकियों को गिरफ्तार किया गया था, जिनमें से बारह को कोर्ट द्वारा आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई थी। एडीजी दिनेश एमएन ने बताया कि इस मामले में थाना एसओजी जयपुर में साल 2014 के तीन नंबर मुकदमे में कार्रवाई दर्ज कराई गई थी, जिसमें बताया गया था विस्फोटक पदार्थ अधिनियम व विधिक विरोध एक्टिविटीज अधिनियम के विभिन्न धाराओं में मुकदमा दर्ज करवाया गया था। पकड़ा गया आतंकी मोहम्मद मिराजुद्दीन घटना के वक्त से फरार चल रहा है। एटीएस एसओजी एडीजी द्वारा 24 जनवरी 2018 को पच्चीस हजार का इनाम घोषित किया गया था। दिनेश अहमद ने बताया कि आपराधिक गिरोह एवं गैंगस्टर की धरपकड़ के अभियान के सफलता के लिए आईजी क्राइम प्रफुल्ल कुमार के पर्यवेक्षण एवं एजीटीएफ के अतिरिक्त पुलिस के अधिकारी विद्या प्रकाश के सुपरविजन तथा एसआई नरेंद्र सिंह के नेतृत्व में SI Shailendra Sharma, head constable Shaheed Ali, constable Ravindra Singh, Mahendra Singh व ब्रजेश कुमार की टीम को आसूचना संकलन के लिए भरतपुर रवाना कर दिया गया था। गुरुवार को एजीटीएफ की सूचना मिली थी कि एटीएस में इनामी आतंकी मोहम्मद मिराजुद्दीन गंगापुर सिटी आया हुआ है। सूचना पर टीम द्वारा अतिरिक्त के निवास पर आसपास के क्षेत्र में निगरानी रखी गई। सूचना सॉलिड होने के बाद सीओ सिटी बाबूलाल बिश्नोई की मदद से इसे पकड़ लिया गया। शुक्रवार को इसे आगे की कार्रवाई के लिए एटीएस टीम को सौंप दिया गया। इसके साथ ही एडीजी ने बताया कि आतंकी मोहम्मद मिराजुद्दीन दिल्ली में ओखला स्थित मरकज, गुजरात एवं राजस्थान के विभिन्न जिलों में फरारी काट रहा था। पूछताछ में इसने बताया कि ये और इसके साथी इंडियन मुजाहिदीन एवं अन्य इस्लामी संगठनों से संपर्क में थे। साल 2014 में इसके द्वारा विभिन्न स्थानों पर आतंकी घटनाओं को अंजाम देने की योजना थी, पर इससे पहले भी इनके साथी सुरक्षा एजेंसी की गिरफ्तार में आ चुके हैं। एमएन ने बताया कि आतंकी मोहम्मद मिराजुद्दीन को राजस्थान एटीएस को सौंप दिया जा चुका है। आगे की कार्रवाई उनके द्वारा ही की जाएगी, जिसमें और भी खुलासे हो सकते हैं। ऐसी और न्यूज अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the nagari media के साथ। धन्यवाद।